हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और Class-12 chemistry ncert में आज का टॉपिक है एल्कोहल की रासायनिक अभिक्रिया। और इतने इंपॉर्टेंट अभिक्रियाएं हैं कि इनको आपको एनुअल एग्जाम के लिए अच्छे तरीके से तैयार करना है, ठीक है। कैसे एग्जाम में पूछा जाता है वो भी क्लियर करेंगे और पूरा बेसिक से चर्चा करेंगे स्टूडेंट। तो वीडियो को अंत तक देखना है, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर कर दीजिएगा ताकि हम अगला वीडियो आपके लिए ऐसे ही इंपॉर्टेंट प्रोवाइड कर सकें। सबसे पहला हमारा एल्कोहल। देखो एल्कोहल का संकेत क्या होता है ये जानना बहुत जरूरी है, बेहद जरूरी प्यारे बच्चों, क्योंकि आप एल्कोहल की रासायनिक अभिक्रिया पढ़ोगे। जहां भी शब्द आएगा आर ओ एच तो समझ जाना एल्कोहल है। आर क्या है? एल्किल ग्रुप। आर क्या है? एल्किल ग्रुप। और एल्किल ग्रुप के साथ आपका ओ एच यदि जुड़ा है तो वो बन जाता है एल्कोहल। ओके, समझ में आया? ये आपका आर है एल्किल समूह और इसमें ओ एच जुड़ा है तो ये क्या है? एल्कोहल। हम रासायनिक अभिक्रिया पढ़ रहे हैं तो एल्कोहल तो लेना ही पड़ेगा हर एक अभिक्रिया में, मतलब यहाँ पे जो भी आज रिएक्शन आप करने वाले हो वो एल्कोहल के साथ ही करना है। जैसे प्यारे बच्चों आपका एक कार्बन है सी एच थ्री, तो ये है आपका मेथिल और ओ एच जुड़ गया तो मेथिल एल्कोहल। यदि प्यारे बच्चों C H three C H two दो कार्बन दिख गया और ओ एच जुड़ गया तो ये आपका हो जाएगा एथिल एल्कोहल। यदि प्यारे बच्चों C H three C H two C H two तीन कार्बन है फिर ओ एच जुड़ गया तो ये हो गया प्रोपिल एल्कोहल। यदि आपके पास सी फोर एच कितना हो जाएगा नाइन ओ एच तो फिर ये हो जाएगा ब्यूटिल एल्कोहल। ओके, तो आपको ये क्लियर होना चाहिए, यदि दो कार्बन है सी एच थ्री, यदि एक कार्बन तो मेथिल, यदि दो कार्बन है तो ये एथिल, यदि तीन कार्बन है तो प्रोपिल, यदि चार कार्बन है तो ब्यूटिल। इससे ज्यादा बड़ा कुछ आने ही वाला नहीं है। तो कुछ चीजें ऐसी हैं जो बेसिक क्लियर होना चाहिए। ये एल्कोहल है, वो जुड़ा है किसी भी एल्किल समूह के साथ तो वो कहलाता है एल्कोहल। ओके, समझ में आया? तो यदि पहला क्वेश्चन आपसे पूछ दे कि आपको क्रिया कराना है, ठीक है, ये आपका क्या है भैया? मिथिल एल्कोहल, ये है एथिल एल्कोहल, ये है प्रोपिल एल्कोहल। यदि क्वेश्चन पूछ दे कि मेथिल एल्कोहल की क्रिया धातु हाइड्राइड जैसे सोडियम हाइड्राइड से कराओ, या क्वेश्चन पूछ दे आपसे कि ये भैया क्या है, मेथ एथ, एथिल एल्कोहल की क्रिया किससे, सोडियम हाइड्राइड से कराओ, या क्वेश्चन पूछ दे प्रोपिल एल्कोहल की क्रिया सोडियम हाइड्राइड से कराओ, तो सिंपल तरीके से आपको करा देना है अब क्रिया। चलिए कराते हैं अब क्रिया प्यारे बच्चों। हम एल्कोहल ले लेते हैं, जैसे क्वेश्चन पूछा है एथिल एल्कोहल की क्रिया सोडियम हाइड्राइड से कराओ। एथिल एल्कोहल में मैंने आपको कहा था कितने कार्बन प्यारे बच्चों, दो कार्बन रहेंगे। सोडियम हाइड्राइड का फार्मूला आपको बताना है एन ए एच, ये है सोडियम हाइड्राइड। इसमें होता क्या है थोड़ा समझना है प्यारे बच्चों। ये टूटता है दो भागों में, यहां भी ये टूटेगा, तो जो H है H से क्रिया करके, यहां पर देखिए एल्कोहल धातु हाइड्राइड के साथ क्रिया कर हाइड्रोजन मुक्त करता है, तो ये आपके पास सी एच थ्री है, सी एच टू है, ओ बचा, ये जब टूटा प्यारे बच्चों तो ओ पर निगेटिव आयन जो कि सोडियम पॉजिटिव आयन के साथ क्रिया करके सोडियम आपका दो कार्बन है तो एथ, तो एथॉक्साइड, ये क्या बना है सोडियम एथॉक्साइड प्लस प्यारे बच्चों हाइड्रोजन गैस मुक्त कर दिया। क्या? हाइड्रोजन गैस मुक्त कर दिया। इसे आप लिखेंगे क्या? सोडियम एथॉक्साइड। क्या? सोडियम एथॉक्साइड, सोडियम एथॉक्साइड ये हो गया प्यारे बच्चों। इसका नाम आप लिखोगे, इसका नाम क्या हो जाएगा? एथिल एल्कोहल। क्या? एथिल एल्कोहल, एथिल एल्कोहल। तो क्वेश्चन कैसे प्यारे बच्चों पूछा जाएगा? एथिल एल्कोहल से सोडियम एथॉक्साइड, जिसे आप आसानी से रिएक्शन करा सकते हैं, कंप्लीट रिएक्शन दे सकते हैं। ये पहला रिएक्शन कैसा लगा? हमने कहा ना इसके जगह आप दूसरा कुछ ले लो भाई साहब, इसके जगह दूसरा कुछ ले लो। हम यदि कह देते आपसे ये आपका C H three O H है, इसकी क्रिया सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्राइड से कराओ एन ए एच, तो प्रोसेस वही होता प्यारे बच्चों। सी एच थ्री है तो सी एच थ्री ओ के साथ एन ए जुड़ जाता, सोडियम ये एक कार्बन है तो मेथॉक्साइड प्लस प्यारे बच्चों यहां से हाइड्रोजन उठता, इस हाइड्रोजन के साथ क्रिया करता और हाइड्रोजन गैस मुक्त कर देता। अब क्रिया एक होता है लेकिन उससे आप कई सारे अभिक्रियाएं बना सकते हो। एग्जाम में यही होता है, आप पढ़ के गए हो मेथिल एल्कोहल, वहां दे दिया प्रोपिल एल्कोहल, अब परेशान हो गए आप, ये प्रोपिल एल्कोहल तो हमने कभी पढ़ा ही नहीं है। अरे भैया प्रोपिल एल्कोहल का मतलब ये नहीं है बहुत लंबी चौड़ी, बस इसमें तीन कार्बन है, तीन कार्बन का मेथ एथ प्रोप तो प्रोपिल, ये एल्कोहल है, इसकी क्रिया हम सोडियम हाइड्राइड से करा दें, ये आपका प्रोपिल एल्कोहल है, बस वही रिएक्शन होगा, एच एच के साथ जुड़ेगा और एच टू बना देगा, ये तो भैया प्रोपॉक्साइड बनाएगा C H three C H two O N A और हाइड्रोजन गैस आपका मुक्त कर दिया। तो देखो सिंपल है, आपसे यदि एक रिएक्शन बन रहा उससे आप पांच से छह रिएक्शन बना सकते हो। और एग्जाम में यही कंफ्यूजन होती है बच्चों आपके साथ, यदि क्वेश्चन आपका आया है कि एथिल एल्कोहल की क्रिया सोडियम हाइड्राइड से, और यदि आपने मेथिल एल्कोहल पढ़ के किया तो फिर कंफ्यूजन हो जाएगी, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो पहला रिएक्शन था धातु हाइड्राइड, हाइड्राइड के साथ क्रिया, जैसे सोडियम हाइड्राइड, हम कैल्शियम हाइड्राइड भी ले सकते हैं, है ना, पोटेशियम हाइड्राइड भी ले सकते हैं, ऐसे रिएक्शन है ना आ जाता है और आपसे बन जाना चाहिए। दूसरा हम पढ़ने वाले हैं एमाइड के साथ, जैसे सोडामाइड ले लो। सोडामाइड का सूत्र क्या होता है, N A H two, तो आगे आप लोग हेडिंग डाल लें, एल्कोहल की क्रिया एमाइड के साथ। किसके साथ? एमाइड के साथ। एमाइड का सूत्र क्या होता है? यहाँ पर भी हाइड्रोजन गैस मुक्त होगा, ठीक है। आप चाहे एल्कोहल की क्रिया हाइड्राइड से करा दो, धातु के हाइड्राइड से, या तो धातु के एमाइड से करा दो, या ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से करा दो। यहाँ से जो हाइड्रोजन गैस है वो मुक्त होता है। देखिए बच्चों, एल्कोहल की क्रिया एमाइड के साथ कराना है। एमाइड में लेते हैं सोडामाइड। क्या? सोडामाइड, ठीक। एल्कोहल आप ले लो, जैसे हम ले लेते हैं C H three C H two O H, ये दो कार्बन का है, मतलब इसका नाम क्या होगा बताओ जरा, इसका नाम क्या होगा? दो कार्बन तो एथ, एथ से बनता है एथिल, एथिल एल्कोहल। सोडियम या सोडामाइड, सोडियम का आपका एमाइड है तो सोडामाइड, क्या एन ए आपका हो जाएगा N A N H two, ये है सोडामाइड। ये क्या है? सोडामाइड। ये जब आपस में क्रिया करता है प्यारे बच्चों, देखिएगा थोड़ा सा, यहां से आपका एक एच निकलेगा और यदि एच के साथ जुड़ जाएगा तो ammonia gas, oh my god, ammonia gas बना दिया। और क्या बचा यहाँ पे? बचा सी एच थ्री, फिर सी एच टू है, ओ है तो ओ रहने दो, और एन ए जा करके क्रिया कर लिया। ये सोडियम आपका दो कार्बन है तो मेथ एथ, सोडियम एथॉक्साइड ही बनाया। क्या? सोडियम एथॉक्साइड। और ये है प्यारे बच्चों अमोनिया। क्या अमोनिया? क्वेश्चन यहां से कैसे बन सकता है देखिएगा, ये आपका एल्कोहल है, एल्कोहल की क्रिया सोडामाइड से कराओ। ये क्या है? सोडामाइड, सोडामाइड लिख लो भैया, सोडामाइड। तो एथिल एल्कोहल की क्रिया यदि सोडामाइड से आ जाए तो ऐसे अभिक्रिया आपको देना। ये जो अभिक्रिया है केवल नाम से ही पूछा जाता है, किससे? नाम से। या कि क्वेश्चन आ जाएगा एल्कोहल की क्रिया निम्न में से कराओ, पहले आ जाएगा धातु हाइड्राइड एमाइड से क्रिया कराओ, है ना। जो मैं पढ़ा रहा हूं वो चीज बताते चलता हूं ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सके। ओके, इतना क्लियर है प्यारे बच्चों, इतना समझ गए। और यदि आपसे पूछ दे ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ कराओ, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ क्रिया यदि आपसे पूछ दे, अगला स्टेप हम आ-, आपको तीसरा अभिक्रिया करा रहे हैं ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से, अभिकर्मक से। आप लोग नोट डाउन करते चलना, किसकी क्रिया करा रहे हो आप लोग? एल्कोहल की क्रिया किससे करा रहे हो? ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक का क्या होता है? आर एम जी एक्स। तो हम ले लेते हैं एल्कोहल ना, C H three C H two O H, ये आपका ये प्राथमिक एल्कोहल है जिसमें मेथ एथ, तो एथिल एल्कोहल। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक हम आर की जगह सी एच थ्री ले लेते हैं, एम जी एक्स की जगह क्या ले लें, आयोडीन ले लेते हैं, ब्रोमीन ले सकते हैं। तो ये क्या बनाएगा देखिएगा जरा, इसमें प्यारे बच्चों ये आपका दो भाग में टूटता है, पहले ये दो भाग में टूटता है, ये दो भाग में टूटेगा, यहां पर भी OH बंध का विदलन होगा, OH हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बीच का बंध का विदलन होगा। अब देखिए जरा, ये जो H वाला भाग है वो सी एच थ्री के पास जाएगा तो बना देगा सी एच फोर। क्या बना देगा? सी एच फोर प्लस ये जो आपका सी एच थ्री है प्यारे बच्चों, ये सी एच टू है, साथ में ओ है। अब जो एम जी आई है ना, तो बस एम जी आई डायरेक्ट जोड़ दो। ये ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक के साथ क्रिया करके इस प्रकार का यौगिक बनाता है। कुछ समझ में आया? तीन अब क्रिया आपने देख ली। यदि क्वेश्चन पूछ दे एल्कोहल की क्रिया किससे कराओ, आ, सोडियम हाइड्राइड से करा दो। या यदि क्वेश्चन पूछ दे एल्कोहल की क्रिया किससे, सोडामाइट से। या कि क्वेश्चन पूछ दे एल्कोहल की क्रिया ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से, तो आपसे बन जाना चाहिए। इतना ही लिखना जितना मैं करा रहा हूं, हिंदी लिखने को नहीं पूछा जाए, केवल रिएक्शन यहां से पूछा जा सकता है कि केवल रिएक्शन दीजिए, तो आपसे बनना चाहिए। इसके बाद अगला रिएक्शन देखते हैं प्यारे बच्चों, एल्कोहल का एस्टरीकरण। एस्टरीकरण मतलब एल्कोहल से एस्टर का निर्माण। एल्कोहल हम लेंगे, एस्टर का निर्माण कराएंगे। या क्वेश्चन ऐसे आ जाए, एल्कोहल की क्रिया कार्बोक्सिलिक अम्ल से कराओ। कार्बोक्सिलिक अम्ल जब हम आपको पढ़ाएंगे वहां पर भी ये रिएक्शन आपको देखने को मिलेगा। यदि क्वेश्चन आ जाए खनिज अम्ल की उपस्थिति में एल्कोहल की क्रिया आप कार्बोक्सिलिक अम्ल से कराओ। कार्बोक्सिलिक अम्ल मतलब एक एल्किल ग्रुप है प्यारे बच्चों, और एल्किल ग्रुप, ग्रुप के साथ आपके पास जुड़ गया सी ओ ओ एच। जैसे आपके पास यहां पर देखिएगा आर है एल्किल ग्रुप और सी ओ ओ एच जुड़ गया, तो ये आपका कहलाया कार्बोक्सिलिक अम्ल। एक शब्द हमेशा देखने को मिलता है खनिज अम्ल। खनिज अम्ल किसे कहते हैं प्यारे बच्चों? चाहे तो आप शुष्क एच सी एल ले लो गैस के रूप में, या आप H two S O four ले लो, ये खनिज अम्ल है H two S O four, ठीक है। यदि आपसे कह दे हैलोजन अम्ल, तो हैलोजन अम्ल हाइड्रोजन की क्रिया, क्रिया जैसे आप सत्रहवें समूह से, तो ये हैलोजन अम्ल है, ठीक है। एच एफ ये आपका हैलोजन अम्ल है, एच आई ये हैलोजन अम्ल है, एच बी आर ये आपका हैलोजन अम्ल है। लेकिन खनिज अम्ल कहे बोले किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में, तो आपको नोट डाउन कर लेना है, खनिज अम्ल मतलब एच सी एल और H two S O four, इनमें से कोई भी आप ले सकते हो। खनिज अम्ल की उपस्थिति में ही ये क्रिया होता है एल्कोहल का एस्टरीकरण। एल्कोहल की क्रिया हम कार्बोक्सिलिक अम्ल से कराएंगे। अच्छा, समझने की कोशिश करेंगे प्यारे बच्चों, एल्कोहल और हमारा कार्बोक्सिलिक अम्ल क्रिया करेगा। कार्बोक्सिलिक अम्ल का मैंने कहा कार्बन के साथ दो ऑक्सीजन जुड़े हैं, एक ऑक्सीजन ये, एक ऑक्सीजन ये, और एच भी जुड़ा है ऑक्सीजन के साथ, तो ये बन गया हमारा कार्बोक्सिलिक अम्ल। इसमें से जो बंध विदलन होता है OH का बंध विदलन होता है। और प्यारे बच्चों हम मान के चलते हैं ये दूसरा आर एल्किल ग्रुप है, एल्किल के साथ कुछ भी जोड़ सकते हैं हम लोग, ठीक है। इसके साथ हमारे पास OH है, इसमें जो है OH का बंध विदलन होता है, और ये जो है रिवर्सिबल प्रोसेस है, उत्क्रमणीय प्रक्रिया है, अम्लीय माध्यम में क्रिया हो रहा है खनिज अम्ल की उपस्थिति में। तो देखिएगा जरा प्यारे बच्चों, यहाँ पे आपका आर है तो आर रहने दो, ये कार्बन है तो कार्बन रहने दो, सी डबल बॉन्ड है तो रहने दो, यहाँ से OH का बंध विदलन होता है और आ करके यहाँ पे जुड़ जाता है ओ आर डैश, ठीक है। इसको हम और देखिएगा H और OH मिलकर के क्या बना सकता है, H2O। आपको खतरनाक अपक्रिया दिख रही है, कोई दिक्कत नहीं प्यारे बच्चों। हम कहें आपको COOH तो ये आपका कार्बोक्सिलिक अम्ल है। हम आपसे कहें ये R dash O H, R dash O H ये आपका क्या है प्यारे बच्चों, ये आपका है एल्कोहल है। अब देखिएगा जरा, यहाँ से H उठाओ OH को और इस H के साथ जोड़ दो, है ना। इस H को आप उठाओ यहाँ से OH को और इस H के साथ जोड़ दो तो H2O बन गया। तो आपके पास बचा R C O और ये O R डैश। ये हमारा एस्टर है, क्या है, एस्टर है। साथ में हमारा H2O अलग हो गया। एस्टरीकरण, एल्कोहल का एस्टरीकरण, एल्कोहल से एस्टर बना रहे हैं। यदि क्वेश्चन आ जाए एल्कोहल की क्रिया कार्बोक्सिलिक अम्ल, तो ये क्रिया करा सकते हो। अब जैसे मैं इसके जगह ले लेता हूं एसिटिक अम्ल, ठीक है। एसिटिक अम्ल का सूत्र होता है C H three C O O H, ये एसिटिक अम्ल है। क्या है, एसिटिक अम्ल। एसिटिक अम्ल की क्रिया कराओ आप, करा दो एथिल एल्कोहल की। एथिल एल्कोहल मतलब C two H five O H. फिर से देखिएगा जरा, ये आपका सी एच थ्री है तो सी एच थ्री रहने दो, यहाँ से सी ओ रहेगा प्यारे बच्चों, और यहाँ से हाइड्रोजन निकलेगा तो बचेगा ओ सी टू एच फाइव। और आपको पता है ये जो हाइड्रोजन है इस ओ एच के साथ जुड़ करके एच टू ओ बना लेता है, पानी बना लेता है। इसका नाम यदि आपसे कह दूं क्या है, तो ये है प्यारे बच्चों एथिल एसीटेट, एथिल एसीटेट। अब देखिए और इसका रिएक्शन कैसे पूछा जा सकता है, एथिल एल्कोहल से एथिल एसीटेट बनाओ, निम्नलिखित अभिक्रियाएं प्राप्त कीजिए। फिर आ जाता है एथिल एल्कोहल से एथिल एसीटेट। क्या क्वेश्चन आएगा, एथिल एल्कोहल से एथिल एसीटेट। तो ये आपका दो कार्बन का एथिल एल्कोहल, ये आपका एथिल एसीटेट बनेगा ना, है ना। जब तक आप प्रयास नहीं करोगे प्यारे बच्चों तो आपसे नहीं बनेगा। यदि आप प्रयास करोगे तो कोई भी रिएक्शन आप आसानी से कर सकते हो। प्रयास ही प्यारे बच्चों आपका chemistry का सबसे ज़्यादा सरल साधन है। यदि आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तो रिएक्शन आपसे नहीं बनेगा। एक बार प्रैक्टिस करो, दो बार प्रैक्टिस करो, तीन बार प्रैक्टिस करो, आपको जो फार्मूले बताए जाते हैं वो फार्मूले बिल्कुल आप तैयार करो। ऑर्गेनिक chemistry का जो जड़ होता है वो है फार्मूला, आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर, यौगिक के नाम। यदि आपसे कार्बनिक यौगिकों का नाम नहीं पता तो फिर आपसे रिएक्शन नहीं बनेगा, ये गारंटेड है। इसलिए आप लोग अच्छे तरीके से इसको तैयार करें प्यारे बच्चों। इसके बाद जो अगला अभिक्रिया है आपके सामने वो है एसिटिलीकरण, एल्कोहल का एसिटिलीकरण। लेकिन क्वेश्चन ऐसे नहीं पूछा जाएगा कि एसिटिलीकरण कराओ, क्वेश्चन ऐसे पूछा जाएगा कि एथिल एल्कोहल से एथिल एसीटेट बनाओ। क्या? एथिल एल्कोहल से एथिल एसीटेट, तो आप एसिटिलीकरण, या क्वेश्चन आ जाएगा एथिल एल्कोहल की क्रिया एसिटिल क्लोराइड से कराओ। क्या प्यारे बच्चों, एथिल एल्कोहल की क्रिया एसिटिल, है ना, एसिटिल क्लोराइड से कराओ।
तो फिर आपको कराना होगा। या एथिल एल्कोहल से हम एथिल एसीटेट कैसे प्राप्त करते हैं, या एसिटिक अम्ल भी आप बना सकते हो। तो थोड़ा समझने की जरूरत है। एसिटिलीकरण मतलब एसिटिल समूह की क्रिया करानी पड़ेगी, ये तो डन है ना, इतना नोट डाउन कर लिया आपने। एसिटिलीकरण में मतलब एसिटिल समूह, जैसे हम एक एल्कोहल ले लेते हैं और सबसे पॉपुलर एल्कोहल देखते हैं, हर एक रिएक्शन में आपको मिलता है एथिल एल्कोहल, जिसका फार्मूला होता है सी टू एच फाइव। इसकी क्रिया हम एसिटिल क्लोराइड से करा दें, C H three C O C L, ये होता है एसिटिल क्लोराइड। क्या होता है? Acetyl chloride. तो आपका ये एसिटिल क्लोराइड, ये एथिल एल्कोहल, तो क्रिया कैसे करेगा यहां पर थोड़ा समझना है। यहां से जो क्लोरीन, जैसे इसका बंध विदलन होगा तो ये टूटेगा और यहां से ये टूटेगा, ये बेचारे बिछुड़ चुके हैं, ये हमारा पॉजिटिव चार्ज लेकर बैठा है, ये हमारा निगेटिव चार्ज लेकर बैठा है। तो पॉजिटिव जो है निगेटिव से ही जुड़ेगा, हमेशा धन ऋण को ही आकर्षित करता है, धन धन कभी आकर्षण नहीं होते भाई साहब। यहां पर देखिएगा जरा एच सी एल, तो क्या बना सी टू एच फाइव, और आपके पास क्या है, सी है ओ ओ, ये दो ओ हो जाएंगे ना, और आपका हो जाएगा सी एच थ्री, और यहाँ पर माइनस एच सी एल बाहर हो गया। लेकिन इसको ऐसे भी लिख सकते थे आप, कैसे, ये आपका C H three C O है ना, तो C H three, C H three C O और ओ आपके पास यहाँ पर है सी टू एच फाइव। एक्चुअल में यही होगा एथिल एसीटेट। क्या होगा? एथिल एसीटेट, यही आपका सही है। इसको आप थोड़ा सा आप कैंसिल कर सकते हो, एथिल एसीटेट सही है। तो इस प्रकार से देखिए, क्योंकि यहाँ पर सी एच थ्री सी था ना, तो सी एच थ्री सी हो गया, और ओ है एक ओ यहाँ से, तो डबल ओ हो गया सी टू एच फाइव। ये सी टू एच फाइव जो है एथिल है और ये एसीटेट है, तो एथिल एसीटेट बन गया। एसिटिल क्लोराइड की क्रिया एथिल एल्कोहल से कराने पर हमें मिल चुका है क्या, एथिल एसीटेट। ये जो क्रिया होते हैं क्षार जैसे पिरिडीन या डाईमिथिल एनिलीन की उपस्थिति में क्रिया होता है, तो पिरिडीन आप लिख सकते हो उत्प्रेरक, या एसिटिलीकरण जो होता है वो पिरिडीन के उपस्थिति में ही होता है। ठीक है, समझ में आया कुछ एसिटिलीकरण, एसिटिल समूह से क्रिया। क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा वो चीज मैं आपको समझा रहा हूं कि आपको क्रिया कराना है कैसे, कुछ क्वेश्चन को एथिल एल्कोहल की क्रिया एसिटिल क्लोराइड से कराओ, एथिल एल्कोहल की क्रिया एसिटिल क्लोराइड से कराओ, तो फिर आपको ऐसी रासायनिक अपक्रिया देना है। इसके बाद आज का आखिरी रिएक्शन यहाँ पर आप समझ लीजिए, एसिटिलीन के साथ क्रिया। एसिटिलीन के साथ जब क्रिया कराएंगे प्यारे बच्चों तो क्या मिलेगा, विनाइल मिथाइल ईथर मिलता है। कैसे, थोड़ा समझिएगा, ईथर प्राप्त होता है लेकिन विनाइल ईथर प्राप्त होता है। कैसे, क्वेश्चन पूछेगा एसिटिलीन की क्रिया कराओ एल, एल्कोहल के साथ, किसके साथ, एल्कोहल के साथ। देखिएगा थोड़ा सा आप लोग समझिएगा, एसिटिलीन का सूत्र क्या होता है, सी टू एच टू, मतलब सी टू एच टू यानी दो कार्बन है भैया, तो सी टू एच टू लिख देंगे तो यहाँ पे डबल बॉन्ड हो जाएगा, C H double bond C H, ठीक, कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होगा।
इसकी क्रिया आप जैसे आपके पास है मेथिल एल्कोहल, तो C H three O H के साथ क्रिया करा दो तो क्या बनेगा देखिएगा, ये जो क्रिया है वो क्षार की उपस्थिति में होता है। क्षार जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड ले सकते हो, थोड़ा सा आप इसको गर्म करोगे तभी अब क्रिया संपन्न होगी। कैसे बनेगा, तो यहाँ पे आपका सी एच थ्री है, तो यहाँ से जो एच है प्यारे बच्चों ये ओ टूटेगा और एच यहाँ पे जा करके जुड़ जाएगा तो सी एच टू बन जाएगा, डबल बॉन्ड रहेगा। हालांकि यहाँ पे डबल बॉन्ड सही नहीं है, ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए क्योंकि एसिटिलीन है, एल्काइन समूह है, ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए। एसिटिलीन का सूत्र सी टू एच टू, तो ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए। अब एक एच यहाँ पे जुड़ गया तो एक बॉन्ड तो हटेगा ऑलरेडी। अब आपके पास क्या बचा प्यारे बच्चों, यहाँ पर बचा आपके पास सी एच, और जो है यहाँ पे एच हट ही गया था तो हो गया ओ सी एच थ्री। इसका क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा, ये आपका है एसिटिलीन, क्या है एसिटिलीन। एसिटिलीन की क्रिया आपको कराना है किससे, मेथिल एल्कोहल से, इससे मेथिल एल्कोहल। तो हमें जो मिला वो आपका विनाइल, विनाइल एक कार्बन मिथ, यहाँ पे मेथ है तो methyl, methyl ether, vinyl methyl ether. यहाँ पे यदि हम बोल देते प्यारे बच्चों, ठीक है, यदि सी टू एच फाइव जोड़ देते तो विनाइल एथाइल ईथर मिलता, यदि सी थ्री एच सेवन जोड़ते तो विनाइल प्रोपाइल ईथर मिलता। ये चीज़ आप नोट डाउन कर लो। तो यहाँ पर हम सी टू एच फाइव भी जोड़ सकते थे तो मिलने वाला जो प्रोडक्ट होता वो विनाइल एथाइल ईथर मिलता, एथाइल मिलता। यहाँ जो मेथिल है तो मिथाइल मिला, एथिल होता तो इथाइल, प्रोपिल होता तो प्रोपाइल। ये एसिटिलीन है, C two H two, C two H two acetylene क्षार की उपस्थिति में क्रिया करता है और विनाइल ईथर का निर्माण करता है। एसिटल निर्माण भी इससे हो सकता है। फिर बच्चों दो ओ एच ले लो, मतलब इसके दो अणु ले लेते हैं तो एसिटल बन जाता है। लेकिन क्वेश्चन अब तक में केवल यही पूछा है कि एसिटिलीन की क्रिया आप करा दो मिथिल एल्कोहल या प्रोपिल एल्कोहल या ब्यूटिल एल्कोहल या एथिल एल्कोहल से, तो क्या बनता है, विनाइल ईथर बनता है। उम्मीद करता हूं आज की इस वीडियो, वीडियो में मैं आप लोग बहुत अच्छे तरीके से रासायनिक अपक्रिया समझे होंगे। और यदि आज के ये वीडियो पसंद आया हो और अगला वीडियो आपको है ना ये कंटेंट चाहिए और इसके रासायनिक अपक्रिया, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। आपके कमेंट है ना लाइक्स ही हमें हमारे मोटिवेशन का काम करते हैं और नेक्स्ट वीडियो हम आपके लिए बनाते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।